तो 2022 की सबसे बड़ी जंग, कौन डाल रहा है जहरीला रंग? जहर, जी हाँ, चुनाव में हिंदू मुसलमान किसका काम आसान? चुनाव में सांप्रदायिकता का जहर किसकी लहर? नमस्कार, Desh nahi jhukne denge. मैं बहुत बहुत स्वागत आप सभी का, मैं हूं आपके साथ aman chopda. कभी तुम्हें कौन बचाने आएगा, तो कभी तुम्हें कहीं छिपने की जगह नहीं मिलेगी। कभी 15 करोड़ 100 करोड़ पर भारी, तो कभी 15% 85% पर भारी। कभी मुसलमानों एक हो जाओ तो कभी 80 बनाम 20, कभी हरिद्वार में धर्म संसद, और अब तो सीधे सीधे हिंदुस्तान में नरसंहार की धमकी। चुनावों को सांप्रदायिक बनाने का पूरा प्लान, किसका काम आसान? यह धमकी एक मौलाना की है जिसने बरेली में खुलेआम मुसलमानों को भड़काया और कत्लेआम की धमकी दी। पहले मौलाना तौकीर रजा का यह पूरा बयान सुनिए।
अपने हिंदू भाइयों से खास तौर से कह रहा हूं, मुझे उस वक्त से डर लगता है जिस दिन मेरा ये नौजवान कानून अपने हाथ में ले लेगा।
हाँ, वीडियो हो गई कंप्लीट हो
जिस दिन ये नौजवान बेकाबू हो गया और कानून अपने हाथ में लेने पर मजबूर हो गया तो तुम्हें हिंदुस्तान में कहीं पनाह नहीं मिलेगी।
देखिए, एक धर्म संसद हरिद्वार में हुई थी, हम सबने उसका विरोध किया था। जिस तरह के जहरीले बयान हरिद्वार की धर्म संसद में दिए गए थे उस पर सब आक्रोश था, बहुत लोग आक्रोशित थे, होना भी चाहिए। लेकिन बरेली वाली मुस्लिम धर्म संसद या मुस्लिम मजलिस कुछ भी कह लीजिए, उस पर एक सन्नाटा है, खामोशी है। मौलाना का यह बयान 7 जनवरी का और कानून के हिसाब से इसे अभी तक जेल में होना चाहिए था, लेकिन शायद ये सेकुलरिज्म की मजबूरी है कि इस मौलाना के जहरीले बयान पर सब धृतराष्ट्र बन गए हैं। जो लोग हरिद्वार में धर्म संसद पर आक्रोशित थे वो सभी इस मौलाना की नरसंहार वाली धमकी पर खामोश है। जो खुद को सेकुलर पार्टी कहती है वो भी मौलाना की इस धमकी पर मौन है, और जिसे कथित सांप्रदायिक पार्टी कहा जाता है ना, BJP, उसने भी इस मौलाना पर कोई कार्रवाई नहीं की है। तो क्या जहरीले बयानों की ये लहर चुनावों को सांप्रदायिक बनाने के लिए आई गई है? तो क्या ये सबको यूपी में जहर की लहर को तेज करने के लिए हो रहा है? चुनाव सांप्रदायिक हुए तो किसका काम आसान होगा? चुनावों में हिंदू मुसलमान किसका काम आसान? Waris Pathan जुड़ चुके हैं मेरे साथ, ओवैसी की पार्टी से हैं, और साधना भारती जी हैं, Congress पार्टी का पक्ष रखेंगी। अवनीजेश अवस्थी हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, और सुधांशु त्रिवेदी। आप सबका बहुत बहुत स्वागत। लेकिन सबसे पहले Waris Pathan जी, क्योंकि पीएचडी तो आप लोगों की है इस तरह के बयानों में, तो मेरे को लग रहा है आप ही समझा सकते हैं इन बयानों के पीछे की सोच क्या होती है। नहीं वारिस भाई, मतलब चुनावों में हिंदू मुसलमान किसका काम आसान, कौन चुनावों को सांप्रदायिक बना रहा है, सीधा सवाल।
कि अमन भाई कौन चुनावों को सांप्रदायिक बना रहा है, ये तो आप हम सबने देखा कि किस तरह से पहले अब्बा जान, भाई जान, चाचा जान शुरू किया योगी ने, उसके बाद समाजवादी ने कहा जिन्ना, जबकि देश के मुसलमानों को जिन्ना से क्या लेना देना है। हम हिंदुस्तान भारत का मुसलमान तो जिन्ना की टू नेशन थियरी को कब से ठुकरा के हमारे महान देश भारत में बाय बर्थ और बाय चॉइस रह रहा है। अब और सांप्रदायिक तेल कौन डाल रहा है आग में, अब ये भी सुन लीजिए। हरिद्वार के अंदर एक कॉन्क्लेव होता है, सुमिट होता है, जेनोसाइडल स्पीच सुमिट। वहां पर क्या अनाउंस किया जाता है, हम और आप अपने बच्चों को तालीम देते हैं कि बेटा कलम उठा, कागज उठा, लिख अच्छा, पढ़ लिख के लॉयर बन, डॉक्टर बन, aman chopda जैसा एक अच्छा एंकर बन। मगर वहां क्या सिखाया जा रहा है, बेटा कलम छोड़ दे, तलवार उठा ले, दो लाख मुसलमानों का नरसंहार कर दे। मुसलमानों के खिलाफ 20 घंटे तक सिर्फ सिर्फ जहर घोला जाता है, नरसंहार की बात की जाती है। वहां पे था धर्म सांसद के नाम से सुमिट, मगर वहां क्या कहा जा रहा है, धर्म के नाम पे कोई बात नहीं, गीता महाभारत रामायण का कोई पाठ नहीं पढ़ा जाता। अब वहां यति नरसिंहानंद उसको ऑर्गेनाइज करता है। ये वही यति नरसिंहानंद है जिसने पहले हमारे हुजूर की शान में गुस्ताखी की, बाहर है। ये वही यति नरसिंहानंद है जिसने भाजपा की महिला जो लीडर्स है उनके बारे में अपशब्द यूज किए थे। मैं तो वो शब्द को यूज भी नहीं कर सकता हूं आपके चैनल के ऊपर, इतने गंदे। उस पर एफआईआर होती है मगर उसको अरेस्ट नहीं करते, अरेस्ट नहीं करते। वो फिर से एक धर्म सांसद की तैयारी कर रहा है शिमला में बैठकर। चार पांच छह मार्च को उसने एक धर्म सांसद का आयोजन किया है शिमला में। तो ऐसे दरिंदा जो मैं तो उसको कहूंगा, जो बाहर खुली हवाओं में घूम रहा है, उसकी जगह जेल में होनी चाहिए। तो सांप्रदायिक तनाव यूं फैलता है। उसके बाद योगी आदित्यनाथ, जो आज तो सीएम है उत्तर प्रदेश के, मगर इंशाल्लाह दस मार्च के बाद नहीं होंगे, वो लाते हैं अस्सी बनाम बीस। कौन बीस है पूरी देश को पता है, आपको ही पता है। अगर Waris Pathan ने अमन भाई ये बोल दिया होता अस्सी बनाम बीस, तो अब तक आप, आपका चैनल, पूरा देश, सुधांशु जितने बैठे सब मुझे बोल दिए होते हैं एंटी नेशनल, कॉम्युनल, और मुझे पाकिस्तान भेजने का टिकट दे दिया जाता। मगर योगी आदित्यनाथ ने कहा तो कुछ नहीं, सब बस ने उसने इनका नहीं कहा, उसका नहीं करा। तो ये सांप्रदायिक तनाव तो ये फैला जा रहा है, इसकी भी वजह है। क्यों फैला रहे सांप्रदायिक तनाव ये लोग?
नहीं, लेकिन Waris Pathan, Waris Pathan, Waris Pathan, देखिए पता है ये लोग, ये लोग खुले घूम रहे हैं इस तरह का बयान देकर।
क्योंकि BJP को पता हो गया कि वो हारने वाली है उत्तर प्रदेश चुनाव। योगी टोटल फेल हो चुके हैं the chief minister of Uttar Pradesh. तो इसलिए माइंड भटकाने के लिए पेट्रोल डीजल ऑयल से माइंड भटकाना है, रोजगार से माइंड भटकाना है, कुछ भी लाते हैं।
ये लोग, एक मिनट सुनिए ना Waris Pathan, ये लोग खुले घूम रहे हैं इस तरह का बयान देकर। मेरा सवाल आपसे ये है,
हम्म।
आप भी तो खुले घूम रहे हैं अभी तक, पंद्रह करोड़ सौ करोड़,
केस हुआ एफ आई, क्या कहा था मैंने?
तो आपकी भी तो गिरफ्तारी नहीं हुई ना, आपको भी तो गिरफ्तार नहीं किया गया ना, आप भी खुला घूम रहे हैं।
मैंने तो अपनी सफाई भी पेश की थी, आपके चैनल ने दिखाया था लाइव। नहीं, मैंने तो आप, मैंने तो तमाम, सुनिए अमन भाई, मैंने तो नहीं, आप, आप एंकर है, आप धर्म सांसद वालों के वकील ना बने तो ज्यादा अच्छा एंकर में आप अच्छा काम कर रहे हैं।
आप बरेली की मजलिस के वकील मत बनिए, तौकीर रजा।
मैं जो कहा था मैंने उसकी सफाई दिया।
मैंने सफाई दी पंद्रह सौ वर्सेस सौ, आपने उसको पंद्रह करोड़ कर दिया, आपकी मर्जी है।
तुम्हें कौन बचाने आएगा असद ओवैसी?
देखिए, असद ओवैसी की जो स्पीच थी वो 45 मिनट की स्पीच थी। अमन भाई, मैं स्टेज पे मौजूद था। 45 मिनट की स्पीच को BJP के जो ट्रोल है ना, ट्रोल जो दो रुपया कमाते हैं हमारे नाम ले लेके, उन्होंने एक चलाया मुहिम, 45 सेकंड की उनकी स्पीच दिखा दिया। उस स्पीच को जब हमने पूरा दिखाया तो सबके टाइट टाइट फिश हो गई कि वहां ना कहीं भी हेट का वायलेंस कॉल था, ना वायलेंस का था, ना कॉल फॉर वायलेंस था, ना प्रोवोकेशन था।
हरिद्वार की धर्म संसद कितने दिन की थी? हरिद्वार की धर्म संसद कितने दिन की थी? आपने कितना निकाला?
तीन दिन के थी,
आपने कितना निकाला? तीन मिनट तीस सेकंड।
तीन दिन की थी। अरे हमने तो तीन बीस मिनट, बीस घंटे, बीस घंटे, बीस घंटे का निकाला हमने, बीस घंटे का।
तीन दिन का तीन मिनट निकाला ना, तो चालीस, तो चालीस मिनट का चालीस सेकंड निकाला।
नहीं नहीं नहीं, गलत है। हमने हरिद्वार की स्पीच आप देख लीजिए अमन भाई, तीन दिन चला था ये पूरा सुमिट, बीस घंटे का था।
देखिए
सिर्फ एक ही बात हुई, मुसलमानों का नरसंहार कर दो, उनको इस देश से निकालो, यही बात चली।
Waris Pathan, बस सवाल सिर्फ ये है, सवाल ये है कि सांप्रदायिक कौन बना रहा है? सांप्रदायिक सिर्फ हरिद्वार से नहीं बन रहा ना, सांप्रदायिक बरेली के मौलाना तौकीर रजा भी बना रहे हैं, जिन पर आपको सियासी मोतियाबिंद हो जाता है, आपको नजर ही नहीं आता। आप डेढ़ मिनट बोलेंगे लेकिन एक शब्द नहीं बोलेंगे मौलाना तौकीर रजा के खिलाफ, जो क्या कह रहे हैं कि तुम्हें रहने की जगह नहीं मिलेगी जिस दिन मुसलमान मुस्लिम हाथ से निकल गए मेरे, लड़ाई तो हमारे खून में है, पैदाइशी लड़ाकू हैं। आप नहीं बोलेंगे क्योंकि वो सेकुलर धमकी हो जाती है। हरिद्वार वाली सांप्रदायिक धमकी है और जो बरेली वाले मौलाना की धमकी है वो सेकुलर धमकी हो जाती है। तुम्हें कौन बचाने आएगा, सेकुलर धमकी हो जाती है। पंद्रह मिनट पुलिस हटा दो, सेकुलर धमकी हो जाती है। पंद्रह करोड़ सौ करोड़ पर भारी सेकुलर धमकी हो जाती है। अबू आसिम आजमी बोलते हैं कि पचासी परसेंट, क्या बोलते हैं, मैं लिख के लाया हूं, अबू आसिम आजमी बोलते हैं कि पंद्रह परसेंट पचासी परसेंट पर भारी, ये सेकुलर धमकी हो जाती है।
सुनिए, हाँ,
ये सियासी मोतियाबिंद होता है। अब Waris Pathan दोनों तरफ से देखिए, मैं बोल रहा हूं हरिद्वार में जो बोला गया वो गलत, जो हरिद्वार में बोला गया वो गलत, मैं बोल रहा हूं ये, लेकिन आप भी तो खुले घूम रहे हैं अभी तक,
ये समाजवादी पार्टी का ना मैं स्पोक्स पर्सन हूं, नहीं जिसने, मैं तो बता रहा हूं ना, नहीं हम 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 तो, अरे हम पे तो केस हुआ, हम तो बेल वगैरह लेके बैठे हुए हैं साहब, हमारा क्या। लेकिन यति नरसिंहानंद तो देता ही जा रहा है धमकियों पे धमकी, मगर एफआईआर कर रही है, मगर BJP सरकार में इतनी हिम्मत नहीं कि उसको अरेस्ट करे।
तो उस पर भी एफआईआर, आप पर भी एफआईआर, उस पर भी एफआईआर, आपको भी तो नहीं किया अभी तक, आपको भी तो गिरफ्तार नहीं किया।
अरे उसको तो क्या अरेस्ट करेगी BJP सरकार, तो अजय मिश्रा टेनी घूम रहा है एमओएस बन के, अब तक एमओएस बन के घूम रहा है, अभी तक उसको अरेस्ट नहीं किया अमन भाई। अरे हमारा तो क्लैरिफिकेशन भी था।
वारिस भाई, आपको गिरफ्तार किया क्या?
चलो बोलो यति नरसिंहानंद को क्लैरिफिकेशन दे, चलो नरसिंहानंद को बोलो क्लैरिफिकेशन दे, क्या उसने कहा था कि नहीं किया था।
मैं बोल रहा हूं आपको गिरफ्तार किया क्या? आप भी तो खुला घूम रहे हैं अभी तक।
अरे मेरा तो हेट स्पीच ही नहीं था।